गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आपका जोलोजी की ओनलान क्लासेज में हार दिख स्वाकत है प्रिवेस क्लास में अपने ग्राफ्स ओफ फ्रिक्रिवेंसी डिस्टिरीबुशन फिर अपनने अर्थमेटिक मीन यानि समآहनतर माध्य किसे कहते हैं और उसको निकालने का एक नॉर्मल फॉर्मुला जान लिया था सम् εκम्राफ्य किसे बोलेंगे मीन किसे बोलेंगे कि कोई डाटा दिया गया है उसका निवन्तम और उसके अधिकतम मानों के लगबग मद्दे में उसका ओसत का मान सुननी सित रहता है जिसे उसका मीन रहता है जिसको निकालने के लिए अपने एक नॉर्मल फॉर्मुला लिया था पॉइंट था अपना मीन इसे बोल रहे था है अपन माध्धे ठीक है इसका सिंपल सा फॉर्मुला अपने लिया था मीन को पनिशो करते हैं अक्स बार से पेरामीटर्स के सेंपल का योग ये लिखाता अपने इसमें इसको डिवाइड किया था अपने पेरामीटर्स की संख्या से हैं तो ये तो एक नॉर्मल फॉर्मुला है छिक है जैसे मालो की मैंने इसका एक अग्जाम्पल भी लिया था कि एक से लेके कोई दस तक कोई डाटा दिया है अपन को पेसेंट्स का उनका बीपी से समंद्र डाटा दिया गया है तो यहां पे पन क्या रखेंगे पेरामीटर्स के सेंपल का योग यानि उनका योग करेंगे एक से लेके दस तक और संख्या कितनी है दस में हैं दस से डिवाइड कर देंगे तो अपने पास अर्थमेटिक मीन आ जाएगा, clear था यहां तक, ठीक है, इसके बाद, अपन को मैंने कहा था कि, तीन प्रकार की जो series दी भी है अपने syllabus में, उनको अच्छे से cover करना है, जिसमें से पहली है, अच्छा अपने discrete series और continuous series तो अपने पहले से पढ़ रखी है, एक और होती है, जिसे बोलते हैं, व्यक्ति गत अन्वेशनों, व्यक्ति गत अन्वेशनों के लिए, समांतर माध्ये, जिसे यह पन बोलेंगे, arithmetic mean for practical अन्वेशनों को बोलते हैं, individual observations, इंडविज्वल अबजर्वेशनों, ठीक है, तो इस type की जो normal, individual observations होती है, सामान ने, उनके लिए अपन को mean निकालना हो, तो कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले rules जान लेते हैं, इनमें जो भी data दिये वे होते हैं, data, उनके, उनमें frequency अंकित की भी नहीं होती है, यहने कि, जैसे मालों की data दे दिये, मेरे को blood freser से समन दित, और उनकी only संख्याई दिये कि एक से लेके, दस तक ये मरीजों के blood freser का data है, तो उनकी frequency दी नहीं, तो मैं यही तो कह रहा हूँ कि कोई भी अपन को example में, क्यूशन में data दिया है, और उसके अपन को frequency नहीं ले, और अपन को उसका mean निकालने के लिए बोले, तो यह हैं किस type का होगा, arithmetic mean for individual observations, यहनि जो normal observations होती है, individual, उनके लिए अपन को के से निकालना है, तो उसके लिए अपन को एक data लेने, जिससे अपन अच्छे से समझे, नियम अपन ने जान लिया है, कि data की frequency अंकित नहीं की जाती है, बस अप अब अब लेते हैं इसका example, यह लिया अपन ने example, example में है, एक तरफ है मरीजो की संख्या, जिससे मैं बता रहा हूँ, मरीजो की संख्या, और दूसरी तरफ है इनका रक्त दाब, M.M.H.G. मैं है, इससे समंदिट data मिला है, मरीजो की संख्या है वो एक सोले के 10 तक भी है, एक, दो, ती, जार, आथ, छे, साथ, आथ, दो बोक्स और, ये नोर, ये तस, ये तो हो गई, एक से लेके 10 तक मरीजो की संख्या, इनका BP, इससे अपन क्या बूसकते हैं, BP blood pressure, ये दिया हुआ है, 70, 80, 90, 90, 80, 100, 100, 70, 80, और 90, ये अपन को Qution में या Example में data मिला है, इसकी एपन को Frequency नहीं दिये, बस नंबर ही मिये हैं, एक से लेके 10 तक मरीज है, इससे आपको Individual Observations के लिए मिल निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, एक Table बनेगी पहले तो, वो Table बनाते हैं अपन, यहाँ पर बना लेते हैं, जैसे Table न बना के Direct T, अपन फोर्मूला अप्लाई कर दें, तो इसका जो फोर्मूला है, वो क्या रहेगा, X-Bar, जिसे अपन बोलते हैं, मिल, यह की Symbol है, यह, Sum of X upon N, यह फोर्मूला है, Individual Observations निकालने के लिए, अब यहाँ पर, यह Symbol क्या है, यह X क्या है, N क्या है, यह अपन को पता होने चाहिए, तो यह Side में लिख रहा हूँ मैं, यहाँ पर इस Symbol का मतलब है, योग से, यह नि, जोडने से, ठीक है, Sum of X का मतलब है, Variables का योग, ठीक है, और N से मतलब है, Number of Variables से, यानि कितने संख्या में दिये वे, एक से लिके 10 तक, तो N कमान तो होगिया 10, Number of Variables या Data की संख्या कितने में है, 10 में है, तो यह तो होगी Number of Variables, तो Sum, इसको बोलते हैं, Sum, यह जो Symbol है, इसको बोलते हैं, Sum, Sum का मतलब योग से है, Sum of X का मतलब क्या है, X Data क्या है यहाँ पर, यह वाला, तो इसका Total करेंगे अपन, यानि यह आपर लिखा है मैंने, Variables का योग है, तो इन सभी को जोडेंगे अपन, फिर Formula में लिखेंगे यहाँ पर, तो इन सभी को जोडेंगे, तो अपने पास जो Data आएगा, वो है 850, जोड लेना चाहिए आप, इसको पन Divide करेंगे, N, N का मान क्या है यहाँ पर, N क्या है, Number of Variables, कितनी संख्या मैं, 10, यह 10 से Divide कर दिया है इसको, 0 से 0, यह आगिया 85, यहाँ तक यह अपन को, यह Calculation करके नहीं छोड़नी है, आगे यह लिखना है, क्या लिखना है, आता है, O7BP, कितना है आपने पास, 85, किसमें दिया है BP, MMHG में, अपनिया लिखेंगे, MMHG है, ऐसे लिचे फिर Answer लिखना होता है, तब अपन को, जिसे 6 नमबर काया है, तो 6 में से 6 नमबर मिलेगे, ऐसे, तो यह तो, Individual Observations के लिए, अपनने, Mean निकाल लिया, यह इस Formula का, अपन को इसके से लिए ध्यान रखना है, कि Individual Observations में, कौन से, किस परकार के Formula को, यूज में लिया जाता है, तो यह Formula, Individual Observations के लिए, काम में लिया जाता है, क्लियर है, अब अपन केलकुलेट करेंगे, सेकेंड नमबर पर, Mean for discrete series, और थर्ड नमबर पर करेंगे, Mean for continuous series, बहुत ही इजी है, बस अपन को, इनके Rules और, Formula पते होना चाहिए, बस, आसानी से अपन, Calculation कर सबता है, सेकेंड है, Mean for, Discrete series, Discrete series का मतलब क्या है, थंडित स्रेणी, यह होता है, ओके, Individual observations, से Mean निकालने में, यह नियम था, कि उनकी डाटा की Frequency, अंकितनी की जाती, लेकिन यहाँ बिन की, डाटा की Frequency भी अंकित की जाती है, यही रूल है, रूल पता चल गया, अब लेते हैं, Example, ठीक है, Example दिया है, BP है, MM, HG मैं, और इधर है, मरीजो की संख्या, वही दस तक है, यह दस, BP, MM, HG में दिया है, क्यूशन में, 140, 170, 100, 120, 180, 130, 110, 150, 160, 190, यह तो, Blood Frasor दिया है, MMHG में, और मरीजो की संख्या, जो है, वह Frequency में दिया है, में रूल आपको पहले बता दिया था कि, डाटा के सामने Frequency बेंकित की जाती है, तो यह डाटा मिला है, Blood Pressure, इससे समंदित जो Frequency मरीजो की संख्या, जिसे बोड़ रहे है, वह है, जिसे 2 है, 4 है, 5 है, 10 है, 2 है, 3 है, 5, 4, 3, 2, इससे समंदित अपन को, Discrete Series, यह क्या परकार की, Discrete Series, इसके लिए अपन को Mean Calculate करना है, तो सबसे पहले, Rule क्या है, वो पता है अपन को की Frequency इंकित की जाएगी, दूसरा, यह है, कि इसका अपन को Formula पता होना जाएगी, Formula है, Ax Bar, इकोल टू, Sum of Fx, Divided by, Sum of F, या, N, यहाँ पर, Ax Bar का मतलब, Mean यानि की माद्दे से है, इस Symbol का मतलब है, योग से है, Sum of Fx का क्या मतलब है, Sum of Fx, यह है, Variables एवम, रिलेटेड, Frequency के गुणन का योग, गुणन का योग, Variables, यह तो होगे, Variables, इनको पर सो करेंगे, Ax से, इससे, Ax से, Frequency है, मरीजोग संग क्या Frequency बोलेंगे, देसको बोलेंगे, Apps है, तो यह Sum of Fx क्या हो गया, Variables, एवम, समंदिद Frequency के गुणन का योग, यहनि कि, इस Frequency को, इस Variables से गुणन करेंगे, तो अपने पास Sum of Fx आजाएगा, फिर इनका Total निकालेंगे, तो अपने पास Sum of Fx आजाएगा, तो मैं बोल रहा हूँ कि, Variables एवम, Related Frequency जो है, उसका जब गुणन करेंगे, गुणन करने के पाद जो योग आएगा, इन सभी को गुणन करेंगे, दो को 140 से, 4 को 170 से, तो यह, इसको जब गुणन करेंगे, जब टोटल करेंगे, लास्ट में, इसको करश रखते हैं, Number of Variables, एक ही बात है, तो यह है इसका Formula, जो आपको याद रखना है, यह Formula, Discrete Series से, Mean निकालने के लिए है, और यह ही Formula अपन, Continuous Series के लिए, Mean निकालने के लिए भी ग्याद करेंगे, यूज में लेंगे, तो यह Formula आप धिहान रखना, इसमें किसका क्या मतलब है, वो मैंने आपको यहाँ समझा दिया है, और Notes में भी वो चीज़ आपको मिल जाएगे, अब बनाते हैं, अच्छा, इसके लिए अपनको सबसे बिले टेबल बनानी पड़ेगी, इसमें एक तरफ तो आजएगी करम संख्या, एक तरफ तो क्या आजाएगी, करम संख्या, एक तरफ आजाएगी BP, यह यहाँ पर BP, यह यहाँ पर इसकी, Frequency, और यहाँ पर FX, यह FX, यह F, यह X, और यहाँ पर करम संख्या, करम संख्या, करम संख्या, कितने हैं, एक, दो, ती, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, नो, दस है, दो, ती, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, नो, और यह 10, फिर यहाँ पर इनका पर टोटल ले लेंगे, यहाँ पर इमें लिख देता हूं, ताकि आपको समझने में दिक्कत नहीं हो, यह है BP, MM, HG में, और यह जो frequency है, यह है मरीजो की संख्या, मरीजो की संख्या, जिसको अपन क्या बोल रहे हैं यहाँ पर? frequency, यह सेम टू सेम यहाँ पर अपन उतार देंगे, सबसे पहले BP, 140 है, फिर 170 है, फिर 100 है, फिर 120 है, फिर 180 है, फिर 130 है, फिर 110 है, 150 है, 160 है, और 190 है, फिर है मरीजो की संख्या frequency, यह दी भी है, टू, फॉर, फाइफ, यह टैन, यह टू, यह थ्री, यह फाइफ, यह फॉर, यह थ्री, और यह टू, चिक है, अब अब यहाँ पर है fx, यानि की frequency को multiply करना है अपन को, BP से, जिसको अपन बोल रहे हैं, अक्स, variables को अक्स से ही शो करता है अपन, तो, टू को multiply करेंगे इस से, फिर इसको इस से, फिर इसको इसको इसके, जो data आएगा, उसको यहाँ पर लिखेंगे, फिर यहाँ पर इसका अपन total कर देंगे, तो total करेंगे, तो total को अपन क्या बोलता है, योग, तो, यहाँ पर sum of fx आ जाएगा, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, sum of f, इसे अपन, n से भी शो कर रहा है, एक तरफ इसका total कर लेंगे, और दूसरी तरफ यहाँ पर इन दोनों को multiply करके, इनका यहाँ पर total कर लेंगे, तो data कैसा आएगा, जिसे 280 आएगा, multiply करके आप देख लेंगे, चस्सो अस्सी, 500, 1200, 360, 390, 550, 600, 480, और 380, यह multiply करने के बाद, calculation करके आप देख लेना, same as a ही आएगा, तो ऐसे ही आपको calculation करनी है, फिर इन सब भी का total करेंगे तो अपने पास, sum of fx, इसका माने तो निकालना था अपन को, तो यहाँ पर sum of fx का मान आजाएगा, वो होगा, 5, 4, 3, 2, count करके देख लेना, यह आएगा, और यहाँ पर frequency का भी total करना है अपन को, तो यह आएगा, 40, यह 40, clear है, अब अपन को यह table बनगी, calculation कर दी, इन दोनों का मान अपने पास आचुका है, अपन formula में इसको apply कर देंगी, बराबर, sum of अपक्स कितना है, 420 divided by 40, यह यह, छीक है, calculation करोगी, तो जो data आएगा, वो किस में आएगा, mmHg में आएगा, तो 135, calculation करके देख लेना, 0.5 mmHg, यह आगया, अपने पास इस table का mean, तो ऐसे अपन, discrete series के लिए, यह formula यूज में लेते हुए, आसानी से mean निकाल सकते हैं, clear है यहां तक, चाहिए आपके पास कोई सा भी data आजाए, यह formula आपको ध्यान होना चीए, और यह table कैसे बनती है, यह भी आपको ध्यान होना चीए, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है, अब अपन, continuous series के लिए mean याद करें, यह तो discrete series के लिए था, अब याद करेंगे, continuous series के लिए, किसे कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत simple है, formula same ही रखेंगे, mean for continuous series, जिसे बोलते हैं अपन, सतत स्रेडिया, एखंडित, यह बोलते हैं, जो अपने पहले पढ़ लिया था, इसको, इससे mean के से ग्याद करते हैं, इस series से, उसके जो rule है, वो यह है, कि अपन को पता है, इसमें data यह से आएगा अपने पास, इस class interval के रूमेचे से 60 से 70 है, 70 से 80 है, ऐसे आएगा, तो इसमें first rule तो यह है, कि सबसे पहले अपन प्रतेक class interval, यह क्या है, class interval है, 60 से 70, प्रतेक class interval का अपन को, mid value या मध्यमान निकालना है, क्या निकालना है, mid value, इसे बोलते हैं, मध्यमान, 60 से 70, इस class की, mid value या मध्यमान क्या होगा, इन दोनों की बीची संग्या क्या है, 65, इसकी क्या है, 75, तो ऐसे अपन, प्रतेक class की, mid value या मध्यमान अपन, याद कर लेंगे, यानि कि, अपन इस continuous series को, discrete series में बदल लेंगे, जैसे मान लोग की, 65 इस class की, mid value है, तो इस 65, इस class की, सभी मानों का पड़ती निदित्व करेगी, clear है, तो rule अपन को पता चल गए है, कि सबसे पहले, अपन को mid value निकालनी है, formula वही अपना ही करना है, जो अपन ने, discrete series में किया था, क्योंकि अपन ने, इस continuous series को, discrete series में बदल लिया है, mid value या मद्धिमाल निकाल कर, यही rule अबस, बाकि सारा system वो का वो ही, ठीक है, तो start हो जाते हैं, लेते हैं example, एक्जाम्पल, बीपी दिया है, mmHg में, और समंदित frequency दी है, मरीजो की संख्या, diet लिक दिया हमेरे, मरीजो की संख्या, ठीक है, जिसे लिया है, 60 से 70, 70 से 80, 80 से 90, 90 से 100, 100 से 110, 110 से 120, 120 से 130, 130 से 140, 140 से 150, और 150 से 160, यहां तक डाटा मिला है अपन को, खीक है, और इससे समंदित frequency, भी दी है अपन को, मरीजो की संख्या, चार, पाँच, पाँच, चार, तीन, तीन, एक, एक, दो, दो, यह अपन को, continuous series दी है, और अगला यह से बोल रहा है, कि इससे, mean निकालो, तो सबसे पहले, अपना काम क्या है, कि इससे समंदित अपने, एक table बनाएंगे, से मालो की, इसी table में बना रहा हूं में, इसमें, फिर क्या निकालना है मेरेको, dx, मध्यमान, इससे बोल रहा है अपना, mid value, इसको dx से सो करते हैं, इससे, dx से, तो mid value निकालेंगे, तो 6 इस class की mid value क्या होगी, मध्यमान क्या होगा, 60 और 70 की बीज कोन से संग क्या है, 65, येलो 65, फिर है 70 और 80, तो इसकी बीज मिड बेल निका होगी, 75, फिर है 85, फिर है 95, फिर है 105, फिर है 115, फिर है 125, 125, फिर है 135, फिर है 125, फिर है 125, फिर है 155, बीज कमान mid value निकाल लिए है अपनने, अब वोई काम करना है जो, अब अपनने इस continuous series को discrete में convert कर लिया, अब क्या काम करना है अपन को fx ही तो निकालना है, fx, यह लोग एक box और बना दिया, यह fx हो गया, तो fx में क्या करते है अपन, frequency को variable से, या मद्धे, इसमें मद्धे माने तो इसको multiply कर देंगे, frequency को, इससे multiply कर देंगे, यह तो आगया अक्स, और यह जो frequency है, यह ही frequency, multiply करेंगे, last make total कर देंगे, formula में data रख देंगे, easy है, तो calculate करोगे, multiply करोगे, तो जो data आएगा वो लिख रहा हूँ, calculate कर लेना एकदम correct आएगा, 425, 380, 315, 345, 125, 135, 290, और 310, योग किया, तो यह symbol, sum of fx, total करेंगे, तो जो मान आएगा, जैसे, 2960 आया, और इदर, frequency का total करना है, sum of f या, n, इसका total, निकाला तो अपने पास, 30, योग कर लेना, 30 ही आएगा, अब अपने इसको, इन data को formula में रख देंगे, formula क्या था, अपने पास, mean, इक्वल तो, sum of fx, divided by, sum of f, या n, ये था, sum of fx का मान, 2960, और sum of f, या n का मान है, total, 30, calculate करोगे, तो जो result आएगा, 98.66 mm, hg, यह हो गया, इसका mean, इसमें आप ध्यान यही रखना, last में जो result लिखो, जो data जाज, इसमें अपन को दिया होँ होता है, जिससे यहाँ पे, mm, hg में दिया है, तो यहाँ पे भी वो ही लिखेंगे, अपन, तभी अपन को पूरे में से पूरे नंबर मिल पाए, तो इस तरह से अपन, continuous series के लिए भी, easily, आसानी से, mean को calculate कर सकते हैं, ठीक है, तो अपनने आज, तीनो series के लिए, first number पे individual series के लिए, अपनने mean निकाला, फिर, discrete series के लिए निकाला, फिर, continuous series के लिए निकाला, mostly, जो आपके question बनते हैं, वो, या तो continuous series में बनते हैं, या discrete series में बनते हैं, अगर अपनको formula ध्यान है, कि कौन सा formula अपलाई करना है, रूल क्या है, तो आसानी से अपन calculate कर सकते हैं, बहुत ही easy है, clear है, तो आज के लिए, इस class में इतना ही धन्यवाद,